हंड्रेड परसेंट लोगों में से शायद एक परसेंट लोगों को ही पता होगा कि अगर हमने पचास की उम्र में भी पैंतीस साल के लोगों जैसी स्किन पानी है तो फिटकरी और गुलाब जल को इस तरीके से लगाइए तो हमारी स्किन की एज रिवर्स होने लग जाएगी, हमारी स्किन यूथफुल, यंग और जवां दिखाई देने लग जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, आपको मेरे चेहरे के ऊपर कितनी प्यारी चमक दिखाई दे रही होगी। बहुत बहुत ही खूबसूरत रेमेडी बनकर तैयार हुई है। आपको यकीन नहीं होगा कि पाँच रुपए के इस आयुर्वेदिक पत्थर से हम अपनी स्किन को टाइट रख सकते हैं। हम पचास की उम्र में भी पैंतीस जैसी स्किन को पा सकते हैं। ये हमारे चेहरे से अर्ली साइन ऑफ एजिंग को रोक सकता है। ये हमारे ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करके स्किन को अपलिफ्ट कर सकता है, क्योंकि जब हमारे चेहरे के ऊपर ओपन पोर्स होते हैं तो हमारी स्किन लूज़ दिखाई देती है, ढीली दिखाई देती है। ये हमारे चेहरे के लार्ज ओपन पोर्स को कसता है, जिससे हमारे चेहरे के अंदर कसावट दिखाई देती है और हमारी स्किन अपलिफ्ट होती दिखाई देती है। ये हमारे रंग को भी साफ़ करता है, यहाँ तक कि ये हमें हमारे अनचाहे बालों से भी छुटकारा दिलाने में पूरी हेल्प करता है। ये चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करके स्किन को ब्राइट बनाता है। आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल रात को सोते समय करना है। अगर आप इसका इस्तेमाल दिन में भी करना चाहते हो तो आपने इसको लगाकर आधा घंटा अपने फेस के ऊपर छोड़ना है, उसके बाद इसको वॉश कर लेना है। आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रखिए, फ्रिज से बाहर रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। पंद्रह से बीस दिन ये एज it is रहेगा। तो आप भी जानना चाहोगे कि इस मैजिकल सीरम को हम कैसे बनाएंगे, तो चलिए मेरे साथ वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को अपना छोटा सा परिचय दे दूं। मेरा नाम है SUNITA SAINI और इस चैनल का नाम है Beauty With Nature By SUNITA SAINI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो इस खूबसूरत सी रेमेडी को, सीरम को बनाने के लिए हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें चाहिए गुलाब जल। मैं यहाँ पर दो चम्मच गुलाब जल ले रही हूँ। आप इसकी क्वांटिटी को अपने हिसाब से बढ़ा भी सकते हो, कम भी कर सकते हो। गुलाब जल हमारी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगा, ये हमारे स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करेगा, जिससे हमारे चेहरे की स्किन प्रॉब्लम्स दूर होने लग जाएंगी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी इस सीरम का स्टार इंग्रेडिएंट यानी कि फिटकरी, जिसको कि हम alum के नाम से भी जानते हैं। आपने इसको 10 मिनट इस गुलाब जल में भिगो कर रखना है। फिटकरी हमारे ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करेगी, हमारी स्किन को कसती है, हमारी स्किन को चिकना बनाती है। जब हमारे चेहरे के ओपन पोर्स मिनिमाइज़ होने लग जाते हैं तो हमारी स्किन अपलिफ्ट दिखाई देती है। ये एक्ने मुहासों से भी हमें छुटकारा दिलाती है। 10 मिनट के बाद आपने अपनी फिटकरी को गुलाब जल से निकाल लेना है।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा ही चम्मच ग्लिसरीन। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ ग्लिसरीन ऐड नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पर हनी ऐड कर सकते हो, लेकिन हनी को आप लगाकर रात को सो नहीं पाओगे, स्किन चिपचिपी होगी जिससे आपको इरिटेशन हो सकती है। ग्लिसरीन हमारी स्किन के अंदर नमी को बनाए रखती है। अगर आप मार्केट से भी एंटी एजिंग का कोई सीरम लेकर आते हो तो आप उसके इंग्रेडिएंट्स चेक करना, उसमें भी ग्लिसरीन का इस्तेमाल किया होता है, लेकिन वो मेडिकल लैंग्वेज में उसका नाम कुछ और होता है। ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी आधा चम्मच के करीब एलोवेरा जेल। फ्रेंड्स, अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो यहाँ पर आप एलोवेरा जेल की क्वांटिटी को बढ़ा दीजिए। आप यहाँ पर एक चम्मच लीजिए एलोवेरा जेल का। एलोवेरा जेल में 90% तक पानी होता है। अपने इसी गुण की वजह से ये हमारे स्किन के अंदर नमी को बनाए रखती है, यानी कि हमें हाइड्रेशन प्रोवाइड करती है, झुर्रियों और फाइन लाइंस को डिले करने में हमारी हेल्प करती है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी, फ्रेंड ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप ज़रूर ऐड कीजिए, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कुमकुमादी ऑयल की सात से आठ बूंदें। कुमकुमादी ऑयल एंटी एजिंग से भरपूर होता है। ये हमारे चेहरे को बूढ़ा होने से बचाता है, हमारे हमारे चेहरे के ऊपर जल्दी से अर्ली साइन ऑफ एजिंग ना दिखाई देने लग जाए, ये उसके ऊपर वर्क करता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के करीब नारियल का तेल। आप यहाँ पर विटामिन ई का एक कैप्सूल भी ले सकते हो। नारियल का तेल एंटी एजिंग से भरपूर होता है। ये हमारी स्किन को नरिश करने के साथ साथ चेहरे के दाग धब्बों के ऊपर भी वर्क करता है। हमारी स्किन के ऊपर अगर झुर्रियाँ और फाइन लाइन्स आ गई हैं तो ये उसको रिमूव करने में भी हमारी हेल्प करता है। अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके किसी बॉटल में भर कर रख लेना है। ठीक है जी फ्रेंड्स, हमारी रेमेडी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, आपसे यहाँ एक और बात बोलूँगी कि अगर आपकी स्किन सुपर ड्राई है तो आप इसमें दो ऑयल ज़रूर ऐड करें, क्योंकि फिटकरी हमारी स्किन को थोड़ा सा ड्राई करती है, चेहरे के ऊपर ड्राइनेस ना आए और हमें फिटकरी के भी सारे गुण मिलें, तो आपने इसमें दो ऑयल ज़रूर ऐड करने हैं। ठीक है जी फ्रेंड, जब भी आपने रात को सोना है पहले अपने फेस को अपने किसी फेवरेट फेस वॉश से वॉश कर लीजिए, चाहे बेसन से वॉश कर लीजिए, उसके बाद ही आपने इसका इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, इस समय मेरे फेस के ऊपर कुछ भी नहीं लगा था, सिर्फ लिपस्टिक लगी है, मैं वो भी साफ़ कर लूँगी और आपको इसको अप्लाई करके दिखाती हूँ। आपने इसको यूज़ करने से पहले शेक ज़रूर करना है ताकि सभी इंग्रेडिएंट एक दूसरे में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएं। अब आपने इसको थोड़ा सा लेना है और इसको अपने पूरे फेस के ऊपर लगा लेना है।
फ्रेंड, जैसे आप नॉर्मल कोई नाइट क्रीम लगाते हो, आपने सेम वैसे ही इसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, आपसे यहाँ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको video पसंद आ रही है तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस सिटी से मेरी वीडियो देखते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब मैं नए वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए। फ्रेंड्स, आपसे एक और बात बोलना चाहूँगी कि अगर आपको इस रेमेडी में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो आप पहले पैच टेस्ट करें, उसके बाद ही यूज़ करें, क्योंकि अगर आपको किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है और आपने उसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर लिया तो आपके फेस के ऊपर दाने आ सकते हैं, ईचिंग हो सकती है या रेडनेस आ सकती है। इसीलिए आपने इस बात का पूरा ध्यान रखना है। और इसको लगाने के बाद आपने सो जाना है। आप इसको अपनी आंखों के नीचे भी आराम से लगाइए। देखिए फ्रेंड्स, आपको मेरे चेहरे के ऊपर कितनी प्यारी चमक दिखाई दे रही होगी। बहुत बहुत ही खूबसूरत रेमेडी बनकर तैयार हुई है। इसको लगाने के बाद आपको मसाज करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस आप इसको लगाइए और ऐसे ही सो जाइए। मॉर्निंग में जब आप उठते हो तो आप अपने फेस के ऊपर ना बेसन का इस्तेमाल किया कीजिए। आप एक चम्मच बेसन, एक चम्मच मसूर दाल और चुटकी भर हल्दी को मिक्स करके रख लीजिए। और जब भी आपने अपने फेस को वॉश करना है, अपने हाथ में उसको थोड़ा सा लेना है, थोड़ा सा पानी डालना है, उससे आप अपने फेस को वॉश करके देखिए। फ्रेंड, जब आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर रहे होंगे, अगर आप केमिकल से दूर रहोगे तो आपको इसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा अमेजिंग मिलेंगे, इसके रिज़ल्ट आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, क्योंकि केमिकल की वजह से हमारी जो होम रेमेडीज़ हैं इनका इफ़ेक्ट कम होने लग जाता है। इसीलिए अगर आप चाहते हो कि आपको इसके अच्छे बेनिफिट मिलें तो आप जब तक इस रेमेडी का इस्तेमाल कर रहे हो आप केमिकल से दूर रहें और रिज़ल्ट देखें, आपको माइंड ब्लोइंग रिज़ल्ट मिलेंगे। तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से फेस सीरम बोल लीजिए, टोनर बोल लीजिए, इसका इस्तेमाल करें और अपनी स्किन को टाइट रखें, हेल्दी रखें, यंग रखें। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।